हैलो दोस्तो आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं slapped biz underground house wiring में जो 12 माडोर का board लगाया जाता है उसकी wiring connection किस प्रकार से किया जाता है तो इस वीडियो में शूरू से last तक देखना है बीच में skip नहीं करना है इस board में दोस्तो हमारा main line से भी connection करना है और इनवाटर से भी कनेक्शन करना है मेरा नाम है सर्वर यालम और से अलेक्टिकल चैनल पर आप लोग का विलकम है तो दोस्तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख लिए यह हमारा 12 माडूलर बोर्ड का प्लेट है ठीक है दोस्तो यानि सीट है अब दोस्तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको हम ओपन कर ले रहा है देख सकते हैं इस प्रकार से और यह हमारा इसक्रू है इसको कसने के लिए इसको ओपन करने के लिए यहाँ पे दोस्तो देख सकते हैं हलका सा प्रेस करेंगे दोनों साइड में दबाएंगे तो यह हमारा खुल जाएगा देख सकते हैं यह हमारा अंदर का बेस है और यह हमारा उसका कवर है ठीक है दोस्तो अब उसके बाद दोस्तो इस बोर्ड में हमें स्वीज सॉकेट फैन रेगुलेटर को फिटिंग करना है देख सकते हैं इस बोर्ड में हमारा एक socket रहेगा और power socket रहेगा और एक fan regulator और बाकि switch का हमें इसमें connection करना है तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम switch socket fan regulator को install कर लेते हैं तो देख सकते हैं यह हमरा power socket है जो 16 ampere का है देख सकते हैं और उसके बाद 16 ampere का यहाँ पर हम switch लगा रहे हैं यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है यहा लगा लेंगे और उसके बाद दोस्तों हमारा 6 MPR का जो स्वीच है उसे भी लगा लेना है यहां पे आप देख लिए यह हमारा फैन रेगुलेटर है फैन की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए इसे भी लगा लेंगे दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक को हमने अच्छी तरीके से इंस्टॉलेशन कर लिया है देख सकते हैं इसका लुक आप देख सकते हैं गाई इस कितना शांदार दिख रहा है ठीक है अब दोस्तों बात करें इसकी वाइरिंग कनेक्शन भी आपको करके दिख लाएंगे यह वाला जो हमारा सॉकेट है इस व वाले टर्मिनल पे हम वायर का लूपिंग करेंगे, यहां पे आप देख सकते हैं, एक स्क्वाइर एमेम का हम वायर ले लिया है, अब इस तरह से मेजरिंग करने के बाद वायर का इंसुलेशन आपको रिमूब कर लेना है, देख सकते हैं, इस तरह से रिमूब करने के बाद, switch का निचला वाला जो हमारा terminal है ठीक है यानि जितना हमारा switch है हमें looping करना है देख सकते हैं इस परकार से wire से हम looping कर देंगे attach कर देंगे इस तरह से देख सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो में बने रहे इसमें एक ऐसा trick बताने वाला हूं जिससे कि आपका जो switch और socket है जल्दी खराब नहीं होगा जो नए electrician है वो बार-बार या गलती कर देते हैं तो वीडियो में आप बने रही है switch के निचले वाले terminal पे देख सकते हैं wire का हमने looping किया है और screw को full tight करना है पहला point losing रखेंगे तो spark करेगा load पढ़ने पे और ये जल जाएगा तो देख सकते हैं उपर वाला जो हमारा switch का निचले वाला terminal है यानि जितना switch हमने looping कर लिया है अब दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे हमारा दो switch है ठीक है एक इसमें हमारा power का है यानि 16A का है अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक wire का टुकड़ा ली हैं देख सकते हैं वन स्कॉयर अमें का ठीक है ये जो wire है दोस्तों आप जो हमारा 6A का switch और socket है वहाँ पे लगाएंगे देख सकते हैं इस परकार से switch के उपर वाले treatment पे हम connection करेंगे इस परकार से देख सकते हैं और screw को full tight करना है देख सकते हैं इस तरह से connection कर लेंगे तो यहाँ पे हम इसको connection कर देंगे और screw को full tight कर देंगे अब दोस्तों देख सकते हैं एक switch से हमारा रहा यह vímAL socket है कनेक्ट हो चुका है वाईर यूँज करना है ठीक है एक स्कॉयर म्म की वाईर नहीं यूज करना क्योंकि इसमें हेवी लोट चलाया जाता है स्वीच के उपर वाले टैन्मेर पे हमने कनिक्षण किया है उसके बाद सौकिट के यल पॉइंट पे यहां पे हमारा यहां ला रहा है तो यहां पे हम connection कर देंगे देख सकते हैं इस परकार से connection कर दी है अगर दोस्तो power socket और power switch में one square mm का wire अगर आप connect करते तो load पढ़ने पे wire आपका hitting होके जल जाता जिसे की socket भी और switch भी जलने का chance से ज़्यादा रहता है अब दोस्तों इसवाले switch से हमारा fan regulator है operate होगा ठीक है दोस्तो switch on करने पर हमारा fan regulator on होगा ठीक है दोस्तों यहां पे हमने connection कर लिया है अब दोस्तों हमें neutral का connection करना है तो देख सकते हैं 1 square mm का हम यहां पे wire लिया है और इस तरह से देख सकते हैं जो 6 Corey時 का हमारा power socket के neutral वाले point पे connection करना है दोस्तों इस board में पहले से ही wire डाला गया है यहां पे हम बात करें yellow color की एक square mm की यह हमारा light का, fine का half wire यानी face की wire है इस तरह से दोस्तों आपको tape लगा देना है अच्छी तरीके से अब उसके बात दोस्तों हमारा जो neutral वायर है देख सकते हैं blue color का हमारा 1 mm में ठीक है वो light का, fine का neutral है और 2 mm में हमारा जो black color का neutral वायर है इसको अच्छी तरीके से टेपिंग लगा देना है उसके बात दोस्तों हमारी जो red color की phase वायर है high square mm की और जो हमारा हारा color का वायर है इन वायर का इन वायरों को अच्छी तरीके से हाफ वायरे में हमने टेपिंग कर लिया है neutral भी हमने यहां पे कर लिया है अब उसके बाद दोस्तों यहां पे देख सकते है neutral का जितना वायर है इस तरह से दोस्तों looping करने का looping करने के बाद अच्छी तरीके से आपको tape लगाना ठीक है अब tape भी हमने यहां पे लगा दिया है चलिए अब यहां पे connection करके दिखलाते हैं यहां पे आप देख सकते हैं जो हमारी half wire यानि phase वायर है light का फैन का wire का insulation हम remove कर लेंगे जो power socket का हमारा neutral वाला point है देख सकते हैं यहां पे हमने connection किया है ठीक है तो neutral का connection हमारा यहां पे हो चुका है उसके बाद देख सकते हैं यहां पे switch के निचले वाले ten where पे हमने wire का looping किया था तो हम यहां पे cut कर लेंगे ठीक है क्योंकि हमारा normal जो socket है वो inverter से रहेगा और power वाला हमारा main line से रहेगा तो देख सकते हैं rate color का यह 20 square mm का हम wire यूज कर रहे हैं ठीक है circuit का wire है तो switch के निचले वाले ten where पे हमने connection किया जो 16 ampere का है ठीक है अब दोस्तों यह जो हमारी inverter की wire है हरा color की देख सकते हैं ठीक है यह 75 mm की wire यहां पे यूज किया जा रहा है अब दोस्तों यहां पे क्या करेंगे जो हमारा normal socket है यहां पे हम connection कर दी है उसके बाद यहां पे हमारा एक fan भी रहेगा inverter से और एक light का connection करना है तो इस तरह से wire हम cut कर लेंगे बीच से देख सकते हैं जो हमने switch में looping किया था ठीक है अब यह light और एक fan ठीक है हमारा inverter से रहेगा तो चलिए यहां पे हम इसमें supply दे देते हैं और check करके आपको connection करके दिखलाएंगे उसके बाद दोस्तों inverter की wire लेंगे और इसमें एक और wire looping करेंगे इस तरह से देख सकते हैं switch के निचले वाले टेर्मियन में हम connection कर रहे हैं यह वाला जो हमारा socket है inverter से connection होगा ठीक है अब दोस्तों यहां से हमें connection करने के बाद हम wire का टुकडा measuring करेंगे cut करेंगे wire का insulator remove करेंगे और दो और switch हमें यहां पे attach करना है inverter से इस तरह से दोस्तों देख सकते हैं inverter से हमारी एक हमारी light का हो जाएगा और एक fan का हम connection कर देंगे अब दोस्तों क्या करेंगे इस board में हम supply देंगे दोस्तों चलती line में आपको काम नहीं करना है यहां पे tester में आप देखेंगे तो इस तरह से दोस्तों क्या करेंगे switch के उपर वाले टेर्मेर में हम connection कर देंगे तो इस तरह से दोस्तों हम live टेस्टिंग करते हैं और connection कर देते हैं जिससे की बार बार हमें board open करने की ज़रूरत ना पड़े देख सकते हैं अब उसके बाद दोस्तों हम जो concealed light हमारा ceiling में लगा है उसको भी हम check करेंगे उसे हमें main line से connection करना है देख सकते हैं तो इस तरह से दोस्तों जिस side में हमारा main line से connection किया गया है switch के उपर वाले टेर्मेर पे हम connection कर देंगे इस तरह से दोस्तों यहाँ पे आप देख पार है screw को full tight करना है losing नहीं रखना है अब दोस्तों हमारा main line से हमारा एक light हो चुका है उसके बाद दोस्तों हमारा दोसरा light जो है concealed light जो ceiling में लगाया गया है उसको भी हम यहाँ पे check करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से हम touch कर रहे हैं और हमारा यह जो जल गया देख सकते हैं अब इसका भी हमें main line से connection करना है तो देख सकते हैं switch के उपर वाली 10-1 में हम connection कर देंगे अब दोस्तों यहाँ पे हमारा दोल main line से connection हो गया है ठीक है light और एक हमारा inverter से हो गया है ठीक है तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने connection कर लिया है दोनों light जल आ है ठीक है अब यहाँ पे भी दोस्तों हमें connection करना है main line से ठीक है यहाँ पे bulb लगाए है और इस तरह से दोस्तों हम touch करके यहाँ पे देखेंगे तो हमारा यह जो bulb है जल आ है ठीक है अब इसका भी हमें connection कर देना है यानि main line से तो एक switch हमारा बसता था और इसका भी हमने यहाँ पे connection कर लिए यानि तीन light हमारा main line से है और एक light हमारा inverter से है और fan जो है हमारा inverter से रहेगा तो यह wire हमारा बसता है fan का अब इसका दोस्तों हम connection करेंगे fan regulator के wire में ठीक तो इन wire को अच्छी तरीके से दोस्तों हमें joint कर लेना है losing नहीं रखना है और अच्छी तरीके से tape लगा देना है अब दोस्तों हमारी जो wiring connection है complete हो चुकी है इस board को कसने के लिए black screw हम use करेंगे जो डेन इंची का है देख सकते हैं इस तरह से wire को मुड़ेंगे ठीक है और अच्छी तरीके से इस board को हमें सिधाई हो गया है देखके full tight कर देना है दोस्तों अगर आप इस channel पे नए हैं तो channel को subscribe कर लिजेगा बेल आइकान जरूर प्रेश कीजिए विडियो पसंद आयागा तो like करिएगा आपके अमन में किसी तरह का सवाल होगा सुजा होगा तो नीचे comment box में चरूर लिखिएगा उसका reply मैं जरूर दूँगा तो इस तरह से दोस्तों यहां पे आप देख सकते हैं बोट कसने के बाद सीधाई देखने के बाद अब दोस्तों इसका जो हमारा कभर है इस कभर को हम लगाएंगे इस तरह से दोस्तों कभर को लगा लेना है देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से जो हमारा switchboard का वायरिंग यहां पे complete हो चुकी है अब हम switch को on कर रहे हैं देख सकते हैं हमारी जो बल्ब है जल लई है दोस्तो आज के वोड़ों में इतना ही मिलते हैं next video के साथ तब तक लिए